दोस्तों, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा adenium flower plant से ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावर आप कैसे पा सकते हो। Adenium flower plant की समर केयर क्या होना चाहिए है। 43 डिग्री टेम्परेचर में आप आपके adenium flower plant को फर्टिलाइज़र क्या देंगे, सब कुछ एक ही वीडियो में मैं आप लोगों को बताएंगे। देखिए, मेरे सामने जो adenium flower plant है, इसमें बहुत अच्छा से फ्लावर खिल रहे हैं और ह्यूज क्वांटिटी में फ्लावर खिल रहे हैं। बहुत दोस्तों ने कमेंट्स किया है, सर मेरे फ्लावर प्लांट की ग्रोथ अच्छा है लेकिन फ्लावर नहीं है। देखिए, मेरे फ्लावर प्लांट की ग्रोथ अच्छा है, साथ में फ्लावर भी है। और ये एक फ्लावर प्लांट है, देखिए बहुत ही बड़े बड़े साइज की फ्लावर खिलते हैं। और ये फ्लावर प्लांट की अपडेट लास्ट ईयर मैंने दिया था। ये देखिए, इसका कॉडेक्स रॉट हो गए थे और इसके बाद इसका ट्रीटमेंट देने के बाद मैंने मेरे फ्लावर प्लांट को प्रोटेक्ट कर लिया था, सेव कर लिया था। और अभी फ्लावर प्लांट बहुत ही अच्छा है, हेल्दी है। और देखिए कितने सारे ब्रांचेस है और सभी ब्रांचेस में अभी फ्लावर आने वाले हैं। देखिए यहाँ अभी फ्लावर नहीं है, इधर अभी फ्लावर है। सभी ब्रांचेस में फ्लावर आएंगे। फ्लावर प्लांट हेल्दी हो चुके हैं। आपके फ्लावर प्लांट में अगर फ्लावर है या बर्ड्स है या बर्ड्स आने वाले हैं, ऐसे छोटे छोटे करके बर्ड्स आ रहे हैं, तो इस कंडीशन में अभी आपको कुछ भी देने की ज़रूरत नहीं है। फर्टिलाइजर बिल्कुल भी नहीं देंगे। फ्लावर खिलने के बाद आप फ्लावर प्लांट को कहाँ पर रखेंगे? हाई टेम्परेचर होने के कारण अभी आप अगर हो सके तो फ्लावर प्लांट को ग्रीन नेट के नीचे शिफ्ट करें, और नहीं तो ये जो फ्लावर है, ये फ्लावर ऐसे करके जल सकते हैं। देखिए ये फ्लावर का जो पेटल्स है, ये पेटल्स जल चुके हैं। क्यों जले हैं? हमने इसमें जिस टाइम पानी दिए थे वो पानी थोड़ी लेट दे पाए थे, इसलिए फ्लावर की पेटल्स जल चुके हैं, लेकिन इसके पेटल्स अभी भी नहीं जले हैं। इसके बाद हमने पानी अच्छा से दे दिया था। ये देखिए, ये थोड़ा सा ओल्ड हुआ है इसलिए जला है। आपकी फ्लावर प्लांट में लगे हुए जितनी फ्लावर है सभी फ्लावर की पेटल्स ऐसे जल जाएंगे। कोई कोई ओपन होंगे, कोई कोई ओपन नहीं होंगे, अगर फुल सनलाइट में रखा रहेगा। मैंने इस साल ग्रीन नेट नहीं लगाया है तो कुछ फ्लावर के पेटल्स जलते जा रहे हैं। नो प्रॉब्लम, जैसे ही बारिश होगा ये सब फ्लावर के प्लांट भी अच्छे हो जाएंगे और फ्लावर भी अच्छा से खिलेंगे, कोई भी पेटल्स नहीं जलेगा। पानी आप कैसे देंगे, आप लोगों को मैं बता दूं, जिस दिन भी आप पानी देंगे इस पॉट को भर के पानी दीजिए, नीचे से ड्रेनेज होल से पानी पासेस हो जाना चाहिए, ऐसे करके आपको पानी देना है।
लेकिन मेरे पास बहुत ज़्यादा adenium flower plant होने के कारण मैं डीपली वाटरिंग कभी भी नहीं कर सकता हूँ, नहीं कर पाते। हम क्या करते हैं, सिर्फ शॉवरिंग करते हैं। डेली एक या दो बार हल्का हल्का शॉवरिंग कर देते हैं और इसमें जो वाटर गिरते हैं उतना ही काफ़ी होता है। मेरे फ्लावर प्लांट की जो सॉइल है, ये सॉइल देखिए सैंड है 80 परसेंट, ट्वेंटी परसेंट कंपोस्ट है, इसलिए हम हल्का सा भी शॉवरिंग कर देते हैं तो वो जो पानी गिरते हैं इसके ऊपर पानी नीचे की ओर बैठ जाते हैं और हमारे फ्लावर प्लांट को मिल जाते हैं। ऐसे ही हम पानी देते हैं। लेकिन आप जब भी पानी देंगे पॉट को भर के ही पानी दीजिए, इसके बाद दो दिन बाद दीजिए, चलेगा, अच्छा रहेगा। हल्का सा शॉवरिंग करें, बहुत लाइटली शॉवरिंग, जैसे कि पानी स्प्रे करते हैं ऐसे थोड़ा सा पानी की स्प्रे करें दिन में दो बार, आपको डेफिनेटली अच्छा रिजल्ट मिलेगा। इंसेक्टिसाइड आप कब देंगे? फ्लावर खिले हैं, बर्ड्स है, इंसेक्टिसाइड, पीजीआर, माइक्रोन्यूट्रिएंट कुछ भी नहीं देंगे, कोई भी फर्टिलाइजर नहीं देंगे। तो कब देंगे फर्टिलाइजर, किस फ्लावर प्लांट को देंगे, सब कुछ मैं आप लोगों को डिस्कस करता हूँ। ये देखिए यहाँ पर मैंने दो फ्लावर प्लांट फिर से लेकर आए हैं और दोनों फ्लावर प्लांट देखिए बहुत ही अच्छा से अच्छा हेल्दी है दोनों फ्लावर प्लांट। एक फ्लावर प्लांट ग्राफ्टेड है, देखिए यहाँ से ग्राफ्ट किया गए थे, एक ग्राफ्टेड है। इसका कॉडेक्स देखिए कितना शानदार है, अच्छा मोटा कॉडेक्स है। सेकंड और एक है, ये नॉन ग्राफ्टेड है, इसका कॉडेक्स देखिए और भी ज्यादा मोटे है। आप अगर ग्राफ्ट नहीं करेंगे तो कॉडेक्स बहुत ज्यादा मोटे होते हैं, अगर ग्राफ्ट कर देंगे तो उसका कॉडेक्स थोड़े पतले रहते हैं। जैसे कि मेरा ये फ्लावर प्लांट की कॉडेक्स देखिए बहुत ही पतले हैं, मोटे नहीं हैं। और ये फ्लावर प्लांट काफ़ी ज़्यादा एजेड है तो इसका कॉडेक्स काफ़ी अच्छा मोटा है। अभी देखिए फर्टिलाइजर क्या देंगे, फर्टिलाइजर जब भी देंगे आप ध्यान में रखें आपकी फ्लावर प्लांट की कॉडेक्स भी अच्छा हो, मोटा हो और साथ में इसमें फ्लावर भी खेले। तो हाई फास्फोरस हमारे adenium flower plant को बहुत अच्छा पसंद है, बहुत ही ज़्यादा पसंद है। आप अगर सेम रेशियो की एनपीके देना चाहेंगे तब भी दे सकते हो। सेम रेशियो की एनपीके में 19 19 19, एक ग्राम एक ग्राम मैग्नीशियम सल्फेट सात से लेके दस दिन अंतर से एक बार देंगे तब भी चलेगा। लेकिन हमने देखा है practically adenium flower plant slow releasing fertilizer बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। तो स्लो रिलीजिंग फर्टिलाइजर आप कैसे देंगे? स्लो रिलीजिंग फर्टिलाइजर में हम देते हैं जो फ्लावर प्लांट में फ्लावर खिल चुके हैं इसमें कोई भी फर्टिलाइजर नहीं देंगे। स्लो रिलीजिंग की फर्टिलाइजर में हम देते हैं डीएपी। ये देखिए डीएपी, इसमें एक पाँच इंच की पॉट है और एक चार इंच की पॉट है। तो पाँच इंच की पॉट में हम कम से कम आठ ग्रैनुल्स की डीएपी देंगे। देखिए काउंटिंग करके ही दीजिएगा।
आठ ग्रैनुल्स लेंगे, इससे ज़्यादा नहीं लेंगे। ये देखिए मैंने आठ ग्रैनुल्स डीएपी लिए हैं। और इसको क्या करेंगे, यहाँ पर थोड़ा सा मिट्टी ऐसे करके हटा लेंगे और यहाँ पर डाल देंगे। ये आठ ग्रैनुल्स की डीएपी इसके बाद हम फिर से कवर कर देंगे। ठीक, इसको भी ऐसे ही करेंगे। आठ ग्रैनुल्स की डीएपी हमने डाल दिए इसमें भी और इसके बाद कवर कर दिए। ये जो फर्टिलाइजर दिए हैं ये पंद्रह दिन में एक बार फर्टिलाइजर देना है। हमेशा ध्यान रखिएगा, adenium flower plant की जो कॉडेक्स है ये कॉडेक्स फ्यूचर के लिए फर्टिलाइजर यानी कि खाना स्टोर करके रखते हैं, तो आपको ओवर फीडिंग देने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। आप अगर बिल्कुल भी फीडिंग नहीं देते तब भी आपकी adenium flower plant में फ्लावर खिलते हैं। ये एक ऐसा फ्लावर प्लांट है। ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर भी दे सकते हो, लेकिन ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर जैसे बारिश आना स्टार्ट होगा उससे ठीक पहले मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा इसमें कुछ मल्चिंग करेंगे। लास्ट ईयर की वीडियो आप लोग अगर देखना चाहेंगे तो देख लीजिएगा, मैंने मल्चिंग कर दिए थे। एक ऑर्गेनिक फीडिंग देंगे कि पूरे बारिश में हमको फर्टिलाइजर देने की कोई भी ज़रूरत नहीं होंगे और हमको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। ठीक बारिश आने से पहले मैं उस वीडियो आप लोगों को दे दूंगा, आप लोग देख लीजिएगा। इसके बाद हमको क्या करना है, पानी डाल देना है। बहुत अच्छा से पानी डालेंगे। मैं पानी डाल दूंगा, आप लोग भी पानी डाल दीजिएगा। तो आप और एक बात मन में आ सकते हैं, प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर हम दे या ना दे। प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर दोस्तों आप लोगों को देना पड़ेगा, क्योंकि ये सब फ्लावर प्लांट की ग्रोथ अभी होंगे तो ग्रोथ होना जरूरी है। तो प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर में सीवीड लिक्विड फर्टिलाइजर बहुत ज़्यादा पसंद है adenium flower plant को। आप प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर में सीवीड लिक्विड फर्टिलाइजर यूज करें, दो एम एल एक लीटर पानी में मिला के आप स्प्रे करें और नहीं तो इसका रूट जोन में दीजिए, जैसा आपको पसंद है उस हिसाब से आप दीजिए, अच्छा रिजल्ट मिलेगा। मल्टीपल माइक्रोन्यूट्रिएंट आप जरूर स्प्रे करें। रेक्सोलिन सी एक्स के वन ग्राम एक लीटर पानी में मिला के स्प्रे करें और नहीं तो एम्पक्सिलिन कम्बी टू दो ग्राम पर लीटर वाटर डिजल्व करें और एक फ्लावर प्लांट के ऊपर सात से लेकर दस दिन अंतर से एक बार स्प्रे करें, अच्छा रिजल्ट मिलेंगे। आप अगर फंजीसाइड के बारे में सोच रहे होंगे तो फंजीसाइड अभी बिल्कुल भी स्प्रे ना करें। हाई टेम्परेचर में फंगस की अटैक नहीं होता है, रूट रॉट हो सकते हैं ओवर वाटरिंग से, और नहीं तो फंगस की अटैक नहीं होगा। इंसेक्टिसाइड में आप जरूर स्प्रे करें जिस टाइम न्यू न्यू ब्रांचेस आ रहा है, देखिए न्यू न्यू टिप्स आ रहा है, यहाँ पर कोई भी अटैक नहीं होना चाहिए, इसलिए आपको देना है इमिडाक्लोप्रिड यानी कि Confidor one M L per litre water dissolve करें और फ्लावर प्लांट के ऊपर शाम के टाइम स्प्रे करें, आपको अच्छा रिजल्ट देगा। सात से लेके दस दिन अंतर से एक बार देंगे चलेगा।
ऐसे करके आप लोग केयर करें, आप लोगों को डेफिनेटली अच्छा रिजल्ट मिलेंगे। पोटाश हम कब देंगे? जिस टाइम हम देखेंगे हमारी फ्लावर प्लांट में अभी बर्ड्स आना स्टार्ट हुआ है। चलिए मैं दिखाता हूँ। डीएपी फर्टिलाइजर देते देते ही आपकी फ्लावर प्लांट में ऐसे करके बर्ड्स आना स्टार्ट होगा। जैसे आप देखेंगे आपके फ्लावर प्लांट में बर्ड्स आना स्टार्ट हुआ है, इस टाइम से आपको पोटाश देना है। एनपीके जीरो जीरो पचास, एनपीके जीरो जीरो पचास आप अगर देंगे तो ये मेरा चार इंच की एक पॉट है, चार इंच की पॉट के लिए हम दे देंगे एक ग्राम से थोड़ा सा कम, पौन ग्राम, और ये पाँच दिन अंतर से पौन ग्राम करके हम देते रहेंगे पोटाश। पाँच से लेके सात दिन अंतर से आप दे सकते हो पोटाश पौन ग्राम करके चलेगा। कब तक देंगे? जब तक हमारी फ्लावर प्लांट में बर्ड्स इतने बड़े ना हो जाए, जैसे इतने बड़े या इतने बड़े ना हो जाए तब तक हम पोटाश देंगे। और जैसे इतने बड़े बड़े बर्ड्स हो जाएंगे इसके बाद हम सभी प्रकार की फर्टिलाइजर बंद कर देंगे, कोई भी फर्टिलाइजर नहीं देंगे। दोस्तों एक और बात है, जैसे कि इस टाइम बर्ड्स आना स्टार्ट हुआ है तो इस टाइम हमको डीएपी देना है या नहीं देना है। इस टाइम आपको डीएपी नहीं देना। डीएपी देंगे तो क्या होगा, इसका ग्रोथ फिर से स्टार्ट हो जाएगा। तो इसमें फूल खिलाने में इसका एनर्जी वेस्ट ना करके ये इसका ग्रोथ बढ़ाने के लिए एनर्जी वेस्ट करेगा। इसलिए क्या करेंगे, जिस टाइम बर्ड्स देखेंगे उस टाइम आप डीएपी नहीं देंगे, सिर्फ पोटाश देंगे और इसका ग्रोथ को रोक के हमको पोटाश देना है। फ्लावर खिलने के लिए जो एनर्जी है एनर्जी लगा दे। चलिए इसमें मैं थोड़ा सा पोटाश दे देता हूँ। पोटाश में मैं हमेशा यूज करता हूँ एनपीके जीरो जीरो पचास। देखिए एनपीके जीरो जीरो पचास, यहाँ से हम पौन ग्राम ले लेंगे। ये मेरा जो स्पून है एक ग्राम की स्पून है, इसमें से पौन ग्राम लेंगे, पूरा भर के नहीं लेंगे, आधा से ज़्यादा लेंगे। ये देखिए पौन ग्राम हो चुके हैं और ऐसे करके डाल देंगे और इसके बाद इसमें हम पानी डाल देंगे। सभी फ्लावर प्लांट को पानी में एक साथ डाल दूंगा, अभी मैं पानी डाल के नहीं दिखा रहा हूँ। ऐसे करके फर्टिलाइजर देना है, तभी आप लोगों को अच्छा रिजल्ट मिलेगा। उम्मीद करूंगा दोस्तों आप लोगों को पूरा बात समझ में आ गया। उम्मीद करूंगा आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया। अगर कोई भी क्वेरी है दोस्तों आप लोग कमेंट्स बॉक्स में जाके कमेंट्स कीजिए, आप लोगों को पूरा कमेंट्स की आंसरिंग किया जाएगा। Thanks for watching.